सैफ अली खान और शर्मिला टैगोर ने पहली बार एक साथ अमृता सिंह से हुए तलाक को लेकर बातचीत की है। शर्मिला ने बताया है कि जब सैफ ने अमृता से तलाक लेने का फैसला किया तो वो अपने बेटे के साथ थीं। शर्मिला ने यह भी कहा कि वो अमृता सैफ की शादी से खुश नहीं थीं। उन्होंने शादी के लिए मना भी किया था। हाल ही में सैफ और शर्मिला करण जौहर के chat show Koffee with Karan में पहुंचे। इस दौरान सैफ ने बताया कि अमृता से शादी की खबर सुनकर उनकी मां शर्मिला टैगोर दुखी होकर रोने लगी थीं। सैफ ने अपने से तेरह साल बड़ी एक्ट्रेस अमृता सिंह से घर वालों को बिना बताए गुपचुप शादी रचा ली थी। सैफ ने कहा कि जब ये बात उन्होंने शर्मिला को बताई तो वो दुखी होकर रोने लगी। सैफ ने कहा कि उनकी मां मुंबई आई थी, तब उन्होंने बताया कि उन्होंने पिछले दिनों अमृता से शादी कर ली है, जबकि उन्होंने शादी ना करने की सलाह दी थी। बेटे के मुंह से यह खबर सुनकर शर्मिला की आंखों से आंसू निकल पड़े। सैफ ने कहा कि तब मां ने मुझसे कहा कि तुमने मुझे काफी दुख पहुंचाया है। सैफ ने यह भी बताया कि जब वो अमृता से अलग हुए तो सबसे पहले ये बात उन्होंने अपनी मां शर्मिला को ही बताई। तब शर्मिला ने उनसे कहा कि अगर वो यही चाहते हैं तो वो उनके साथ हैं। शो में शर्मिला ने बताया कि उनका अलग होना उतना सामंजस्य वाला नहीं था, क्योंकि दोनों लंबे समय तक साथ थे। शर्मिला ने कहा कि आपके इतने प्यारे बच्चे होते हैं और ऐसे में ब्रेकअप करना बिल्कुल आसान नहीं होता। मुझे पता है कि ऐसे समय में सामंजस्य काफी मुश्किल है और हर किसी का दिल टूटा हुआ होता है। वो दौर अच्छा नहीं था, लेकिन मैंने कोशिश की। शर्मिला ने बताया कि ये परिवार के लिए खुशियों वाला पल नहीं था, क्योंकि हमने न सिर्फ अमृता को खोया बल्कि सैफ के बच्चे सारा और इब्राहिम को भी खो दिया। सैफ और अमृता का तलाक साल 2004 में हुआ था। तब कहा गया कि रोजा कैटलानो के साथ सैफ के अफेयर की वजह से उनका डाइवोर्स हुआ है। हालांकि सैफ ने एक इंटरव्यू में इन दावों को सिरे से खारिज कर दिया। सैफ ने कहा था कि अमृता का मेरे और मेरे परिवार के साथ बर्ताव बदल गया था, जिसकी वजह से हमारा तलाक हुआ। अमृता से तलाक लेने के बाद 16 अक्टूबर 2012 को सैफ अली खान ने करीना कपूर के साथ दूसरी शादी रचा ली थी। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood pe charcha.